Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको Shorts अपलोड करने की एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसके बाद आप जब कभी भी Shorts अपलोड करेंगे तो आपके Shorts वायरल होंगे ही होंगे और उसके ऊपर बहुत सारे व्यूज़ भी आएंगे। दोस्तों, अगर आप भी Shorts बनाते हैं और आपके Shorts के ऊपर 100, 150, 200 या 1000 व्यूज़ आकर रुक जाते हैं, Shorts वायरल नहीं होते, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आप समझ जाएंगे कि किस तरह से अपनी Shorts को आप वायरल करें। दोस्तों, आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा ताकि जो मैं आपको यहाँ पर समझाना चाहता हूँ वो आप ठीक से समझें और इसका लाभ ले सकें। फ्रेंड, Shorts अपलोड करने के लिए हमें जाना पड़ेगा अपने यूट्यूब ऐप के ऊपर, ना कि स्टूडियो पर। दोस्तों, बहुत से लोग जो Shorts अपलोड करते हैं वो यूट्यूब स्टूडियो से जाकर अपलोड करते हैं, वेबसाइट पर जाकर अपलोड करते हैं, लेकिन नहीं, हमें यूट्यूब ऐप के ऊपर जाकर Shorts अपलोड करने हैं। दोस्तों, वो ट्रिक क्या है, किस तरह से हमें अपलोड करने हैं, ये पूरा प्रोसीजर आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएगा। आपको हमारे फ़ोन की स्क्रीन देखिए यहाँ पर दिख भी रही होगी और आप ठीक से इसे समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पर सबसे पहले तो हम आपको बताएंगे कि Shorts को अपलोड कैसे करें, अपलोड करने का क्या तरीका है, बेस्ट तरीका, और उसके बाद जो ट्रिक है वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले तो हम ओपन कर लेते हैं अपने यूट्यूब ऐप को। देखिए यहाँ पर मैंने अपने यूट्यूब ऐप को ओपन कर लिया है। देखिए अब आप भी इसी तरह से Shorts अपलोड करते होंगे अगर ऐप से करते हैं तो। देखिए यहाँ पर प्लस का निशान है तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और उसके बाद क्रिएट शॉर्ट के ऊपर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और Shorts को अपने सेलेक्ट कर लेंगे। तो ठीक है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है ये वाला, तो गैलरी से हम यहाँ पर अपने Shorts को सेलेक्ट कर लेते हैं अगर हमने पहले से बनाई हुई है, नहीं तो आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। ठीक है, तो हम अपना यहाँ पर Shorts को सेलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले हम Shorts को अपलोड करने का तरीका समझ रहे हैं और उसके बाद इसको वायरल कैसे करें वो हम जानेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने अपना Shorts जो है सेलेक्ट कर लिया है। ये मैंने एक ऐसी चैनल बनाया हुआ है तो उसके ऊपर हम ये Shorts एक अपलोड करेंगे। ठीक है, यहाँ पर ये प्रोसेसिंग चल रही है, अब इसको होने देते हैं और उसके बाद देखिए कंप्लीट होने के बाद इसको हम यहाँ पर कर देते हैं डन। ठीक है, ये हो गया डन। अब उसके बाद देखिए प्रोसेसिंग कंप्लीट होने में थोड़ा टाइम लगा सकता है ये। तो फ्रेंड देखिए ये यहाँ पर हो चुका है। उसके बाद हमें यहाँ पर जो राइट का निशान है ना, ये टिक का, यहाँ पर क्लिक करना है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने टिक कर दिया। अब यहाँ पर ऊपर नेक्स्ट का ऑप्शन है तो ऊपर हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर हमने नेक्स्ट कर दिया। अब यहाँ पर हमें हमारे Shorts की जो डिटेल्स है ना वो यहाँ पर हमें लिखनी है। तो चलिए कुछ डिटेल्स मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि किस तरह से लिखनी है। दोस्तों देखिए, सबसे पहले जो बात है वो क्या है, आपको जो Shorts का जो टाइटल है वो बहुत ही शॉर्ट देना चाहिए, क्योंकि ये Shorts हैं तो यहाँ पर आप छोटे-छोटे टाइटल देंगे तो ज़्यादा काम आएंगे, क्योंकि जब पब्लिक देखती है ना तो छोटा टाइटल जल्दी पढ़ती है। तो देखिए जैसे कि ये मैंने यहाँ पर एक वीडियो है तो इसका मैं टाइटल दे देता हूँ, पानी में जलाई फुलझड़ी। ठीक है, पानी में जलाई फुलझड़ी। उसके बाद आपको जो एक इम्पॉर्टेंट काम करना है वो क्या है, वो आपको लगाने हैं हैशटैग्स, और हैशटैग सबसे पहले लगाना है Shorts. आप कुछ भी वीडियो बनाएं, कुछ भी आप Shorts अपलोड करें, जब भी आप टाइटल लिखें, टाइटल के बाद आपको Shorts लिखना है हैशटैग लगाकर। ठीक है, उसके बाद दो तीन टैग्स ऐसे हैं जो आपको ज़रूर लगाने चाहिए और हर वीडियो में आप लगाइए। वो क्या है, ट्रेंडिंग, ठीक है, ट्रेंडिंग और वायरल, ये तो आपको लगाने ही लगाने हैं। इसके अलावा आपकी वीडियो जिससे भी रिलेटेड है वो आप यहाँ पर टैग्स अपने लिख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक्सपेरिमेंट वीडियो, और जैसे कि ये क्रैकर्स है तो यहाँ पर लिख दिया मैंने क्रैकर्स, ठीक है, एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट्स। तो इस तरह से आपको टैग्स निकाल लेने हैं, ठीक है। लेकिन आपको जो मस्ट जो ध्यान देना है वो क्या है, आपको Shorts, हैशटैग Shorts लिखना है, ट्रेंडिंग लिखना है और वायरल, ये तीन तो आप लिखिए ही लिखिए। और अब उसके बाद अगर आपकी वीडियो फ़नी है, कॉमेडी है या कुछ भी है, वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। देखिए अब सबसे बड़ी बात जो है यहाँ पर यूट्यूब ऐप के ऊपर Shorts अपलोड करने की जो सबसे एक मेन वजह और एक बेस्ट फीचर क्या है वो ये है कि यहाँ पर आप अपना थंबनेल चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यूट्यूब स्टूडियो पर जाकर हम अपना थंबनेल सेट नहीं कर सकते, ना ही चेंज कर सकते हैं। और थंबनेल हमारे Shorts को वायरल करने के लिए ना बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। आपने बहुत सारे Shorts देखे होंगे जिसके अंदर थंबनेल इस तरह का होता है, मतलब बेहुदा सा होता है, लेकिन उस Shorts के अंदर वैसा कुछ भी नहीं होता और वो Shorts viral होते हैं। तो इसीलिए तो दोस्तों देखिए यहाँ पर मेरा ये, ये जो अब मैं इसका अपना थंबनेल चेंज करूँगा। देखिए यहाँ पर एक पेंसिल का निशान है, तो यहाँ पर पेंसिल के निशान पे मैंने क्लिक कर दिया। अब आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर मेरे Shorts के ना सारे जो फ्रेम्स हैं वो यहाँ पर खुल चुके हैं। अब जो दूसरे लोग जो आप देख रहे हैं कि बहुत सारे शॉर्ट जो वायरल हो जाते हैं जिसके अंदर कुछ होता नहीं है, लेकिन थंबनेल के अंदर ऐसा कुछ वो लगा देते हैं कि वो पब्लिक देखती है, चाहे वो आप समझ ही सकते हैं कि किस तरह का थंबनेल होता है। तो वो अपनी वीडियो के अंदर ना एक मिली सेकेंड का कुछ ऐसा एक पोर्शन उसमें डाल देते हैं और वहाँ से अपना थंबनेल उसी को सेलेक्ट करते हैं। वो वीडियो किसी और चीज़ की होती है लेकिन वहाँ से अपना थंबनेल उसको बना लेते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर अपना थंबनेल यहाँ पर चेंज करते हैं। तो सबसे पहले तो हम अपना यहाँ पर थंबनेल बदल लेते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए मैंने यहाँ पर एक थंबनेल यहाँ पर सेट कर दिया, उसके बाद हम यहाँ पर डन कर देते हैं, ठीक है। तो थंबनेल आप बहुत सोच समझ के चेंज कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने थंबनेल यहाँ पर बदल दिया। उसके बाद अब हमें क्या करना है, देखिए ये जो फर्स्ट ऑप्शन है ना, इसको आप हमेशा अनलिस्टेड करके रखिए, ठीक है, ना ही पब्लिक ना ही प्राइवेट, अनलिस्टेड। सबसे पहले हमें अनलिस्टेड करना है और एक दो घंटे तक इसको छोड़ देना है, ठीक है। और अगर आप नहीं चाहते तो कम से कम आधा घंटे तो इसको छोड़िए। इससे होता क्या है, हमारी वीडियो जो है हम अपलोड तो कर देते हैं, वो पब्लिक के पास भी नहीं जाती, लेकिन यूट्यूब के एल्गोरिदम में वो पहुंच जाती है और यूट्यूब है ना उसको सर्च करता रहता है और उसके बारे में समझ जाता है कि वो किस ऑडियंस के पास उसको भेजनी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम अनलिस्टेड कर देते हैं और उसके बाद देखिए नीचे सेलेक्ट ऑडियंस आपको यहाँ पे करनी है कि आपकी जो Shorts है वो बच्चों के लिए है या बड़ों के लिए है, तो नो, ये मतलब बच्चों के लिए नहीं है। उसके बाद देखिए नीचे कुछ ऑप्शंस हैं, तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड देखिए यहाँ पर हमें जाना है Shorts रिमिक्सिंग के ऑप्शन पर। यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है ना, इसी पे आपको सेलेक्ट करके रखना है। इससे होगा क्या कि जो दूसरे लोग होंगे ना वो आपके Shorts के साथ डुएट वगैरह बना सकते हैं, तो उससे भी आपके Shorts viral होते हैं। तो पहले नंबर पर ही इसको सेलेक्ट करके रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर उसके बाद देखिए यहाँ पर कमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो ये ऑप्शन सेलेक्ट है इसको इसी को रहने देते हैं, या अगर आप चाहते हैं कि कोई कमेंट ना करे तो आप उसे डिसेबल भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे अपलोड शॉर्ट का ऑप्शन है, इस पर हमें क्लिक करके Shorts को अपलोड कर देना है। यहाँ पर हमने अपलोड Shorts कर दिया है। तो फ्रेंड्स अब ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर हमने सिर्फ अपना Shorts अपलोड किया है, लेकिन अभी पब्लिश नहीं किया। अब यहाँ पर जो ट्रिक है Shorts को वायरल करने की वो यहाँ पर रोल निभाएगी, और वो क्या अभी हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों हमने अपना Shorts यहाँ पर अपलोड कर दिया है। अब हम यहाँ से बैक कर देते हैं और उसके बाद हम जाएंगे अपने वाई टी स्टूडियो के अंदर, ठीक है। ये मैंने अब वाई टी स्टूडियो की ऐप खोल ली है। तो हमें यूट्यूब ऐप से शॉर्ट अपलोड करना है। उसके अंदर आप थंबनेल चेंज कीजिए अपने अकॉर्डिंग और उसके बाद आ जाइए अपने वाई टी स्टूडियो पर। तो अब मैं वाई टी स्टूडियो पर आ गया हूँ। अब यहाँ पर जब हम जाएंगे ना कंटेंट में, यहाँ पर नीचे आपको एक कंटेंट का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आपको Shorts जो हमने अपलोड करा है वो यहाँ पर दिख जाएगा। तो देखिए ऊपर Shorts का ऑप्शन है, ये रहा। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, ये देखिए यहाँ पर ये हमारा Shorts आ चुका है। अब हमें यहाँ पर ये तीन लाइन पे क्लिक करके एडिट वीडियो यहाँ पर हमें करना है, एडिट वीडियो, ठीक है। अब जो बाकी की चीज़ें ना हमें यहाँ पर चेंज करनी है, वो क्या करनी है, आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन देना है कि आपका Shorts किससे रिलेटेड है। आप कोशिश कीजिए जो आपका टाइटल हो ना वही यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी आप यहाँ पे लिखिएगा। तो यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ, ठीक है। तो आप जो लिखना चाहें यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में अपनी वीडियो के हिसाब से आप लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप हैशटैग यूज़ मत करना। दोस्तों ये डिस्क्रिप्शन है, यहाँ पर अगर आप हैशटैग यूज़ करेंगे ना तो इसका कोई मतलब यूज़ नहीं है। तो चलिए यहाँ पर हमने अपना डिस्क्रिप्शन लिख लिया है, ठीक है। अब हम इसको बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद देखिए अब पहले नंबर पे आपको दिख रहा होगा हमारी वीडियो अभी तक अनलिस्टेड है, क्योंकि अभी हमने अनलिस्टेड की हुई है। उसके बाद हमने सारी जो सेटिंग यहाँ पे कर ली है। अब नीचे आपको ये ऑप्शन दिखेगा एक टैग्स का, यहाँ पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर हमें टैग्स डालने हैं अपने Shorts के, ठीक है। यहाँ टैग्स पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्या है हमारा जो भी आपकी वीडियो रिलेटेड है उस वो आप टैग लिखिए। उसके बाद आपकी जो Shorts है या वीडियो है जिस भी कैटेगरी से रिलेटेड है वो आपको यहाँ सेलेक्ट करनी है। जैसे मेरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी मैंने यहाँ पर इसके अंदर सेलेक्ट कर दी है। आप जिस भी कैटेगरी में फनी या कॉमेडी या जो भी आपका कैटेगरी हो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हमें यहाँ पर बैक कर देना है। बैक जाने के बाद, और हाँ फ्रेंड्स अगर आप किसी प्लेलिस्ट में ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके बाद जो अनलिस्टेड था वो आप यहाँ पर कर दीजिएगा पब्लिक, ठीक है। मैंने यहाँ पर पब्लिक कर दिया। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड्स, हमें करना है यहाँ पर सेव, ठीक है। देखिए जैसे ही मैं यहाँ पर सेव करूँगा तो जो हमारा जो Shorts है ना ये पब्लिश हो गया, मतलब पब्लिक के लिए चला गया है। लेकिन अब जो अपने Shorts को वायरल करने के लिए जो मेन ट्रिक थी उसकी बात करते हैं। दोस्तों आपने देखा था कि हमने अपने Shorts को यूट्यूब ऐप से अपलोड किया था, ना कि स्टूडियो से, ठीक है। अब यूट्यूब ऐप में हमें क्या फीचर मिला, अपने थंबनेल को चेंज करने का। तो दोस्तों चलिए सबसे मैं दोबारा से आपको यूट्यूब ऐप एक बार खोल के दिखाता हूँ। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारे देखिए Shorts हैं, ठीक है, ये Shorts हैं। अब इसके अंदर जो ये थंबनेल है ना, इसी को देखकर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों बहुत सारे Shorts आपने ऐसे देखे होंगे जिसके अंदर ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन जो उसका थंबनेल है ना, जिसके ऊपर आपने भी क्लिक किया होगा, कुछ ना कुछ अंग तरंग सा ऐसी उसके अंदर चीज़ लगा दी होती है थंबनेल के अंदर, उस पर लोग क्लिक करते हैं और आपने भी क्लिक किया होगा। दोस्तों उस वीडियो में कुछ नहीं होता, लेकिन वो ना मिली सेकेंड्स का ऐसा कुछ एक फ़ोटो उसके अंदर डाल देते हैं एडिट वगैरह करके, और उसको थंबनेल बना लेते हैं अपने यूट्यूब ऐप पर आकर। तो आप भी अपनी वीडियोस के अंदर कुछ इस तरह का थंबनेल अपना डाल सकते हैं, या फिर अपनी वीडियो से ही जो इंटरेस्टिंग आपको थंबनेल लगता है वो आप वहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और उसको अपना थंबनेल बना सकते हैं। तो दोस्तों आपकी जो Shorts है, जिस तरह से हमने यहाँ पर अभी अपलोड करी थी, पहले यूट्यूब ऐप पर आकर किस तरह से करी, अनलिस्टेड करी थी, उसके बाद आपको आधे घंटे तक वेट करना है, उसके बाद आपको स्टूडियो में जाना है और वहाँ पर जाके प्रॉपर टैग्स वगैरह जो भी लगाकर उसको पब्लिश करना है। तो आपके Shorts यकीनन वायरल होंगे ही होंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। हम आपके लिए यूट्यूब से जुड़ी हुई ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।